कोरोना वायरस से हाल दुनिया भर मा हाकार मचावे छे त्यारे हवे कोरोनानू संकट भारत पर आविए छे अन्या त्यार सुधी भारत मा कोरोना वायरस ना 110 केस नोंदाया छे अन्ये बे लोकों रुत्युबा में छे त्यारे हवे सरकारे लोकोने साउचित रहवाना संदे सापी दिदाचे त्यारे कोरोना वाइरस थी बचवा माटे जिल्लानी लोप्रिया न्यूस चैनल बीके न्यूस चैनल भरा जाने ता तबीबों ना जरूरी मन्तव्य ले कोरोना वाइरस ती महिदगार करवा माटे लोकोना गर्स हुदी वात पोंचारी रहा छे अजे पालंपुना प्रतिश्टित तबीब डॉक्टर मयंकबाई साह बीकेनु स्चेनल साथे नी वाच्चित मा कोरोना वाइरस ना संक्रमन थी सरीड पर कैरी ते असर थाई शे अने कोरोना वाइरस ने जड़प्ती फेलावता अटकावा माटे नागरी कोई सूसाव शेती राखवी जुए तीवी जरूरी तबीबी टिप्स डॉक्टर मयंक बाई साहे आपिरती नमस्कार मित्रों कोरोना वाइरस ना अत्यार जे वावड चाली रहे हो छे एमा खोई ये डरवानी जरूर न थी पन सरकार जेम आपने जाहेर करी रही छे अथ्वा सरकार जेरी ते आपने गाइड करी रही छे ए प्रमणे आपने एना विशे ध्यान राखवी जरूरी छे जनरल ध्यान आपने ए राखवी जुए कि शक्य हो एत्या सुधी मोटा जाहेर समारम के उन न करूँ जुए पचास मानसो थी वदू कोई जग्याए व्यक्तियों भेगा थाए एवा तमामे तमाम समारंब आपड़े एवोईड करवा जुए जाहर जग्याए जवानू एवोईड करवा जुए सेल्फ जाते आपनी जातने रिस्टिक करिये अपने सपोज कारण वगनी एक्टिवीटी ना हुए ज़रूर ना हुए तिया घरनी बार न निकलिये नेक्स्ट एक बेव अठवाडिया जो आपड़े साच्वी लई सु तो करणा नो मोटो स्प्रेड था तो आपड़े रोकी शक्सु अने जेना थी आपने बदाने नुक्षान था तो अठकी जाए बेजिकली आ वाइरस नो सौथी मोटो डिसेडवांटेज अथवा ड्रॉबे के जेके दर्दी ने चेप लागया पछी पन चौथी पंदर दियो सु ती एना कोई लक्षन होता ना थी एटले सपोज कोई ने चो कॉरोना था हो हो चे तमारी बाजु में बेठ हो चे तो फंदर दियो सु थी तमने खबर नधी पढ़वा नीके एने छे नहीं ये जारे तमने चेप लगाड़ से त्यारे तमने खबर पड़ से ने तमने पड़ 25 दिव से खबर पड़ से के मन्या नहीं असर थाई ये ले नेक्स एक बे अठवाडिया जो आपडे साच्वी लईए अननेसेसरी लोकों नों कॉंटेक्ट एवएड करिये, मोटा समारम एवएड करिये, फ्रिक्वंट हाथ दोविये, आख, नाक अथवा मोडा ने बशक्येटलू ओछो अडवानों प्रायतने करिये अथवा आडवानी, जरूर लाग अथवा कोई तकलिफ होई, तो हाथ दोविये साबू थी, अथवा सामने व्यवस्तितरी ते हाथ दोविये जे कर्शू, तो आपने कॉरोना नों स्प्रेड चोकस परने अटकावी शक्सू